जब UPKCM योगी आदितेनात का ये बयान और कॉंग्रेस के घोषना पत्र में दो बाते उनकी तरफ से कहा गया कि कॉंग्रेस कहती है शरिया कानून लागू करेंगे तालिबानी शासन लागू करना चाहते हैं योगी आदितेनात का ये बयान जरा सो जब कॉंग्रेस के घोषना पत्र को आप देखते हैं दो बाते हैं घोषना पत्र में नजड़ाती है एक कॉंग्रेस कहती है कि हम डेक्तिकत कानून को लागू करके सरिया कानून को लागू करवा देंगे इसका मत्बाब बावा साथ भीमराओं बेट करके द्वारा बनाये गए सम्विधान के लिए ये लोग खत्रा पैदा करना चाहते हैं यानि देश के सम्विधान को खत्रा पैदा खत्रे में डालना चाहते हैं तालिबानी सासन लागो करना चाहते हैं क्या हम तालीबानी सासन को स्वीकार करेंगे? क्या ये देश तालीबानी सासन को स्वीकार करेगा? और वह देखिए, योगी आदितनाथ का आपने बयान सुना, वहीं राजस्तान बीजेपी के अध्याक्ष हैं, सीपी जोशी उनका एक बयान भी इस सुर्खियों में मोधी जी तीसरी बार पीम बनने वाले हैं बाबर का बच्चा बच्चा भी अब जैश्री राम बोलेगा सनातन का डंका दुनिया में बज रहा है ये कहा है सीपी जोशी ने ये बयान भी सुनिए जो लोग अभी तक जैश्री राम बोलने में जिनको तकलीफ हो रही है तीसरी बार मोधी जी प्रधान मंत्री बनने वाले हैं बाबर का बच्चा बच्चा भी जैश्री राम बोलेगा है मदावे के साथ क्या सकता हूं हम सनातनी लोग हैं अराज सनातन का डंका किलास वांसरोर से लेकर सोमनात काशी विश्वनात दुज्जेन वालोग को विडर अब तो अबुदावी जैसे मुस्लिम राश्य में भी जब बड़ा मंदिर बव्य मंतर दिव्य मंदिर बनता है तो उसकी आधार शिला भी हमारे प्रधान मंतरी रखते हैं और जिसके पाटो सोमें भी हमारे प्रधान मंतरी जाते हैं तब हमें लगता है कि हमारा सनातन दुनिया में डंका बजा रहा है